नमस्कार दोस्तों MP परिक्षा के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम नम्मर सिस्टम यानि संख्या पद्धिती हम बेसिक से ये पढ़ेंगे कि इसमें वाकि जो जो संख्या होती है उनका उपियोग क्या है और उनको हम परिस्टम में कैसे अपलाई करते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम नम्मर सिस्टम की बेसिक यानिकी जो उसकी बेसिक बाते हैं उसके बारे में जानेंगे तो मैं स्टार्ट करता हूँ, देखते हैं कि हम संख्या पद्धिती की बात करते हैं दोस्तों, एक्जाम में इससे जो पिरसेन आता है, वो इसके एपलीकेशन पर आता है, यानकि इसके अनुपरियोग पर आता है, लेकिन छात्रों को ये पता ही नहीं रहता है कि कौन सी संख किस प्रकार की संख्या है तो पहले इसके basic अच्छे से हम जानेंगे कि इसका basic concept क्या है उसके बाद हम संख्या पद्धिती को आज से हमने a basic start कर रहें उसके बाद और आपकी 4-5 वीडियो आएंगी जिसमें आपके prime factors निकालना, unit digit निकालना, ऐसे सभी total जो भी number system से question आपके MP Constable, चाहे Railway के exam हो, चाहे आपके कोई भी State Board exam हो, उनमें बहुत ही आपके लिए helpful रहेंगे. देखते हैं दोस्तों संख्या पद्यती. संख्या पद्यती में अगर मैं बाप करूँ, तो सबसे पहली संख्या मैं लेता हूँ आपके सामने प्राकर्त संख्या. प्राकर्त संख्या या नैचुरल नंबर? यह ऐसी संख्यास का संहु जो एक से स्टार्ट होती हैं और अननत तक जाती हैं. यानि कि अगर मैं बात करूँ नैचुरल नंबर, तो natural number जो होते हैं, यैनि कि अपनी प्राकर्त संक्या, प्राकर्ट संक्या, एक strat या समुच्च होता है, जिसमें आप पहली संख्या आपकी एक होती है, और एक से लेकर दो, तीन, हम कहां तक पहुँशते हैं? infinity तर. ऐसी संख्या, जो एक से प्रारम होती है, और कहां तक जाती है, infinity तक जाती है, वो सभी संख्याइं आपकी क्या कहलाती है, प्राकर्त संख्याइं कहलाती है, तो दोस्तो एक बार और मैं आपको बता देता हूँ कि प्राकर्त संख्याइं, प्राकर्त संख्याइं बेसंख्या होती है, यानि कि अन संख्याँ का समुच् infinity तक जाती हैं वो सभी संख्या आपकी क्या कहलाती है प्राकर्ट संख्या कहलाती है दूसरा बात करता हूँ मैं दोस्तो पूर्ड संख्या एन्या बोलते हैं अपन whole number दोस्तो क्या हुआ कि इसमें मैंने देखा जो प्राकर्ट संख्या थी उसमें आप कोई भी 0 नहीं दिखाई दे रहा है तो ये पूर्ड संख्या जब divide में आई यानकी जब आई ये दोनों कि जब 0 का विसका हो चुका था यानकी ऐसी संख्या हैं जिनमें हम 0 प्राकर्ट संख्या हैं एक तरह से हम कह सकते हैं ऐसी संख्या हैं पूर्ड संख्या कहलाएंगी जिनमें सभी प्राकर्ट संख्या भी हो और उनके साथ आपका क्या हो जीरो हो तो होल नम्बर जिसे हम डवलू से डिनूट करते हैं वो हो जाएगा आपका 0, 1, 2, 3, up to infinity तो ये आपके क्या हो जाएंगी पूर्ड संख्या हैं यानकी ऐसी संख्याँ का समच्या है जिनमें पहली संख्या आपकी 0 हो और 0 से लेकर आप कहां तक पहुँचें infinity तक पहुँचें वो सभी संख्याँ आपकी क्या कहलाएंगी पूर्ड संख्याँ कहलाएंगी next देखते हैं third number पर आपका आता है पूर्ड आंख संख्याँ integer number अब हुआ क्या दोस्तो जब कभी एक छोटी सी बात सोचते हैं कि व्यक्ति ने ये सोचा कि मेरे पास यदि किसी ने रुपे दे दिये यदि मुझे किसी ने रुपे दिये तो मेरे दवाग में ये चीज सबसे पहले बैठी है मेरी जेब में कुछ ना कुछ रुपे आई इसका मतलब मैंने सोचा कि ऐसी चीजें तलफ में होती हैं लेकिन अगर वो ही पैसे अगर मेरी जेब से गए किसी के पास इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि मेरी जेब में अब कुछ नहीं बचा तो मेरी जेम से गए तो मैंने जब घरजा के साम को ये दोनों चीज़ों पर एनलाइसिस किया तो मुझे पता चला कि एक बार तो मेरी जेम में पैसे आये थे और वापस मैंने पैसे दे दिये तो मेरी जेम में जो भी पहले था वो ही बचा इसका मतलब यह है कि पूर्णांग संख्या है, इस चीज को आप कैसे रिलेट करोगे उदर से, और उन्हें बोला कि मेरी जेम में कुछ नहीं बचा, इसका मतलब यह हो गया दोस्तों कि मद्दे में आप क्या लेलो, जीरो, और इधर साइड में आप दोस्तों क्या लेंगे, इधर साइड में आप दोस्तों क्या लेंगे, इधर साइड का मतलब यह है दोस्तों कि आपकी जेम में कुछ ना कुछ पैसा आया, इसका मतलब इधर जो भी धनातमक, एक, दो, तीन, अप्टो, इंफिनिटी, और इधर आप कौन सी संख्या लोगे, यानि आपने पैसे दे दिये, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फ़र, यानि कि पूर्णांग संख्या, ऐसी संख्याओं का समच्य होता है, जिनमें जीरो से लेकर, एक तरफ आपका क्या होती है, धनातमक संख्या होती है, और एक तरफ आपकी क्या होती है, रणातमक संख्या होती तो कह सकते हैं हम कि 0 के right hand पर अगर हम चलेंगे तो 0 के दाएं सरे पर धनात्मक प्राकर्त संख्या है और अगर इदर की बात करेंगे दोस्तों तो यहां हो जाएगा रधनात्मक प्राकर्त संख्या है के ने दर आपका minus 1, minus 2, minus 3 तो पूर्णांग संख्याओं में आपका क्या होता है basically पूर्णांग संख्याओं में मद्य में आपकी 0 होती है और right hand side में इनकी दाएं सरे पर आपका क्या होता है दनात्मक प्राकर्त संख्या होती है और आपके 22 पर क्या होता है रणात्मक प्राकट संख्याएं होती है तो ऐसा समुच्चे तो इन्हें basically कह सकते हैं कि ऐसी संख्याएं जो minus infinity से लेकर plus infinity तक रहती हैं वो सबी संख्याएं किसके अंदर आएंगी पूर्णांक संख्याओं के अंदर आएंगी next देखते हैं दोस्तो पूर्णांक संख्याओं के बाद आपका आता है भाज्य संख्या composite number आपको नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसी संख्याएं जो बिभाज्यत हो सके तो दोस्तो ये ध्यान रखना यहाँ problem क्या होती है कि student को यहीं नहीं पता रहता एक, दो, और तीन, इनको भी वो ये समझ बैठते हैं कि एक, दो, तीन, यह भी किसी ना किसी से भाज्य हो रही है लेकिन दोस्तो भाज्य संख्या का मतलब basically यह होता है कि कम से कम उसके दो गुड़ांखण होना जरूरी है अगर कम से कम दो गुरंखंड अगर किसी भी संख्या के हैं, तो वो ही आपकी क्या कहलाएगी, composite या भाज्य संख्या कहलाएगी, तो अगर हम सबसे चोटी भाज्य संख्या की बात करते हैं या स्मॉल एस्ट स्मॉल एस्ट कमपोसेट नमबर सबसे चोटी सबसे चोटी भाज्य संख्या तो आपकी सबसे चोटी भाज्य संख्या या पर भाज्य संख्यां के जहां से सुरुवात होती है वो आपके क्या हो जाएगा 4 क्योंकि 4 में मैंने देखा दोस्तों अगर मैं इसका डवैड करूँगा ये factor निकालूँगा तो 2 into 2 मैंने यही बताया था कि कम से कम आपके कितने factor होने चाहिए 2 factor होने चाहिए वो ही संख्या है आपके क्या कहलेंगी भाज्य संख्या है अगला हो जाएगा दोस्तों 6 8 10 15 20 25 तो ये सबी संख्या हैं जिनके कम से कम आपके 2 factor हैं जिनमें किसी ना किसी का divide जा रहा है एक या एक से अधे संख्याओं का जिनमें क्या कर सकते हैं विवाज़त कर सकते हैं वो आपकी क्या कहलाते हैं भाज्य संख्या कहलाते हैं तो कभी जबी डारेक्टली आपके एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी है आपकी 4 और कभी जबी ये पूछ लिया जाता है सबसे छोटी बिसम संख्या बिसम संख्या जो एक भाज्य संख्या है वो आपकी कौन सी है नाए तो ऐसे आपको कुछ ध्यान भी रखना है इन चीजों को ये basic concept होते हैं जो क्या करते हैं जब कभी बड़ा question आपका बनता है तो वो इनहीं को कथन लेके बना लेता है कि निम्र में से कौन आसकते है या सकते है तो वो आपको किस प्रकार बनाएगा वो बोलेगा कि सबसे छोटी भाज्य संख्या तीन है दूसरा आपका कथन रहेगा कि सबसे बड़ी भाज्य संख्या नाइन है आपका तीसरा कथन रहेगा कि सबसे छोटी भाज्य संख्या चार है यगर आपका कथन रहेगा इन में से कोई नहीं तो आपसे परसिंट पूछा था कि कौन सबसे छोटी भाज्य संख्या है उससे संबन्दित निम्न में से कौन सा कथन सकते है तो आपका कौन सा हो जाएगा कि सबसे चूटी भाज्य संख्या आपकी क्या है चार है तो दोस्तो इस प्रकार आप भाज्य संख्याओं को अच्छे से समझ सकते हो Next देखते हैं दोस्तो Next आपका आता है परमे संख्या Rational number अगर परमे संख्या के बारे में बात करते हैं तो ऐसी संख्याओं जिने हम P upon Q के रूप में लिख सकते हैं यह ऐसी संख्याओं जिने हम एक भिन्न के रूप में लिख सकते हैं वे सभी संख्याओं परमे संख्या कहलाती है लेकिन इसमें भी एक सर्थ होती है दोस्तो वो सर्थ क्या है आपकी Q not equal to 0 Q कभी 0 नहीं होगा 0 के अलावा Q आपका कुछ भी हो सकता है तो यह ऐसी संख्या जिने हम एक भिंद के रूप में यानि P upon Q के रूप में लिख सकते हैं जिसमें Q not equal to 0 वे सभी संख्या आपकी क्या कहलाती है परमे संख्या कहलाती है तो दोस्तो अगर बात करूँ मैं परमे संख्या में तो आपके जितने भी नैचरल नम्मर है वो सभी परमे संख्या है क्योंकि देखो 2 तो 2 को मैं 2 upon 1 लिख सकता हूँ जितने भी आपके whole number है वो सभी परमे संख्या है और जितने भी आपके integer number है वो सभी क्या है परमे संख्या है तो कहने का मतलब दोस्तो ये आया कि जितने भी लगबग real number लगबग real number परमे संख्या होती है लेकिन सभी real number जो होते हैं वास्तरिक संख्या हैं जो होती हैं वो परमे संख्या नहीं हो सकती तो मैं ऐसे बात करूँ आपको 3 by 2, 2 by 3, 0.5, 0.3 ये सभी संख्या हैं आपकी परमे संख्या कहलाती हैं कभी जबी क्या होता है आपके सामने ऐसा question आजाता है 2 by 3 अगर मैं 2 by 3 को divide करूँ तो 0.6666 ऐसे करके repeat होता रहेगा और आपको ये 2 by 3 ना देकर आपको दे दिया जाएगा 0.6666 और up to तो पूछ लेगा निम्न मैंसे ये कौन सी संख्या है तो दोस्तो जब भी अगर कोई ऐसी point में संख्या आ रही है दसमलम में कोई ऐसी संख्या आ रही है जिसका repetition बार बार हो रहा है point के बाद तो ऐसी भी संख्या आपकी क्या कहलाती है परमे संख्या ही कहलाती है जैसे 0.333 ठीक है यानिकी सांत दसंवला प्रसार वाली जितनी भी संख्या होती है वो सभी आपकी क्या कहलाती है परमे संख्या कहलाती है ठीक है दोस्तो next देखते है next होता है दोस्तो आपरमे संख्या तो just उसका reverse है दोस्तो परमे संख्या ऐसी संख्या थी जने हम p upon q के रूप में लिख सकते थे अपरमे संख्या ऐसी संख्या है जने हम p upon q के रूप में नहीं लिख सकते तो दोस्तो इसमें आपको क्या याद रखना है कि जैसे इसके एक्जांपल है आपके root 3, root 5, root 7 और root 9 मैंने दोस्तो root 9 लखा तो बच्चे confuse हो जाते हैं कि root वाली जो value लगवग होती है वो सभी आपकी क्या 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 लाती है अपर्मे संख्या लेकिन दोस्तो root 9 अब root 9 को मुझे पता है ये किसका होता है 3 का होता है तो 3 और 3 को मैं क्या लख सकता हूँ 3 y 1 तो इस तरह से ये कौन सी संख्या होई पर्मे संख्या तो दोस्तो ऐसी संख्या है जो root के अंदर है और जिनका root हमें ग्यात है वो संख्या है आपकी क्या है अपर्मे संख्या है नहीं कहलेंगे तो इस तरह से under root 9 एक पर्मे संख्या है ये अपरमे संख्या नहीं है रूट 7 के अलाबा दोस्तो रूट 11 उसके अलाबा रूट 30 यानि कि जिनका हम वर्गमूल सीधे नहीं निकाल सकते जिनका हमें नहीं पता रूट 3 की वैलू क्या होती है क्योंकि रूट 3 की वैलू अगर देखते हैं दोस्तो हम लिखते हैं 1.732 तो कुछ छात्र बोलते हैं कि 1.732 है इसको भी तो हम दसमलब संख्या को भिन्द में बदल कर परमे संख्या बना सकते हैं लेकिन दोस्तो ये इसकी approximate यानि कि लगबग value है जो हम calculation के लिए मान लेते हैं लेकिन जो चीज मानते हैं दोस्तो वो exact वो चीज होती नहीं है जब अगर इसकी हम बात करेंगे तो दोस्तो ये यहां तक ऐसा route चलता ऐसी point की value आती रहेंगी जो कभी खतम नहीं होंगी या फिर उनका repetition नहीं होगा तो दूसरी definition यहां से यह बनती है अपर में संख्या की कि ऐसी संख्या हैं जिनका point के बाद repetition नहीं होता है जो कहीं भी जाकर खतम नहीं होती है आप divide देते चले जाएए भाग देते चले जाएए लेकिन उनका end point नहीं आएगा वो सभी संख्या हैं भी आपकी क्या कहलेंगी अपर में संख्या कहलेंगी इसमें एक सबसे best example जो होता है वो है आपका pi लेकिन pi में अगर दोस्तों आपको exact pi दे रखाए तो इसका मतलब यह अपर में संख्या है लेकिन अगर आपको कहीं भी 22 वटे 7 दे दिया जो हम pi की value के रूप में उप्योग करते हैं mathematics में question करने के लिए अगर 22 वटे 7 आपको दिया है और यह पूछा है 22 वटे 7 क्या है सबजना दोस्तों मैं क्या कहना चाहरा हूँ 22 वटे 7 क्या है तो 22 वटे 7 आपकी permission क्या है क्योंकि देख रहा है मुझे कि मैं P upon Q करूप में लिख रहा हूँ से असानी से लेकर अगर बात करें बेटा pi की तो pi आपकी क्या है आपर में संख्या है क्योंकि pi की जो value होती है वो 3.1414 ऐसी value आती है जो point के बाद कहीं भी उसका end point नहीं आ पाता है वो सभी संख्या है अपर में संख्या है कहलाती है तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसी संख्या है जिने हम P upon Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं वो सभी संख्या है आपकी क्या कहलाती है अपर में संख्या है कहलाती है नेच्ट देखते हैं दोस्तो अब आता है दोस्तो आपका वास्तविक संख्या और एक आता है आपका खाल्पनिक संख्या रियल नम्बर इमेजनरी नम्बर तो वास्तविक संख्याओं में एनकी ऐसी जो भी हम पढ़े है अब तक जो भी चीज हमने पढ़ ली है चाहे हमने प्राकट संख्याओं पढ़े हैं चाहे हमने पूर्ड संख्याओं पढ़े हैं पूर्डां संख्याओं पढ़े हैं हमने भाज्य संख्या पढ़ियें, हमने अपर्मे संख्या पढ़ियें, पर्मे संख्या पढ़ियें, और आगे भी हम अभाज्य संख्या, जितने भी संख्या हैं, वो सभी आपकी क्या कैलाती हैं, रियल नम्मर, वास्त्विक संख्या कैलाती हैं, इसका मतलब चाहे आपकी न mathematics में जो आसानी से दिख भी जाती हैं कि क्या है वो वास्त्रवक संख्या है लेकिन दोस्तों जब imaginary संख्या की बात करते हैं अपन imaginary संख्या imaginary संख्या basically इसके definition होती है अगर किसी under root के अंदर minus की value हो समझना इस चीज को मैं क्या कहना चाहरा हूँ कि काल्पनिक संख्यां वे संख्या कहलाती हैं जिनके root के अंदर minus की value root के अगर बाहर minus की value है दोस्तों तो वो आपकी काल्पनिक संख्याना होकर वो क्या हो जाएगी आपकी real number हो जाएगी काल्पनिक संख्याना होकर वो आपकी क्या हो जाएगी real number हो जाएगे लेकिन दोस्तों यदि root के अंदर minus 1 है तो ऐसी संख्याएं आपकी क्या कहलेंगी काल्पनिक संख्याएं कहलेंगी और इसी लिए root minus 1 को हम इसे अलग से define करने के लिए अलग से परिवासित करने के लिए इसे iota से denote कर देते तो जिस भी संख्या के सामने iota लगा हुआ है जिसी भी संख्या के आगे iota लगा हुआ है या under root minus 1 है तो वह संख्या आपकी क्या कहलाएगी काल्पनिक संख्या कहलाएगी जैसे आपने minus root 3 है या तो आपको ऐसा मिलेगा या फिर आपको 3 iota मिलेगा थ्री आयोटा यह आयोटा थ्री कैसे भी मिल सकता है आपको यदि आयोटा अगर किसी संख्या के साथ मिल रहा है तो वो संख्या आपकी क्या कहलाएगी काल्पनिक संख्या कहलाएगी तो दोस्तो और इनके संख्याओं के अलाबा जितनी भी आपकी संख्या हैं वो सभी संख्याओं आपके क्या कहलेंगी वास्त्विक संख्या कहलेंगी तो अब इन दोनों का जो mix होता है उसे ही बोलते हैं हम सम्मिस्र संख्या यहनिकि सम्मिस संख्या का मतलब होता है दोस्तो A पलस आयोटा भी ऐसी संख्या हैं जिन में वास्तविक संख्या भी हो वास्तविक संख्या और जिन में कालपनिक संख्या भी हो वो सभी संख्या हैं आपकी क्या कहलाती हैं सम्मिस्त्र संख्या हैं कहलाती है तो दोस्तो इस प्रकार संख्या पद्धिती में वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या और इन दोनों का जो मिस्रण है वो आपको कैच सम्मिस्र संख्या है ये मैं आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा आगे देखते हैं ये बेसिक नॉलेज है नम्मर सिस्टम की संख्या पद्धिती की तो आपको हो सकता है कि डारेक्ली आपको एक्जाम में नहीं पूछा जाए लेकिन इनका ग्यान होना आवश्यक है तभी आप नम्मर सिस्टम में जो कुष्चन आएंगे उनको कर पाओगे नेक्स संख्या देखते हैं दोस्तों जो एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट है यहां से कुष्चन हमेशा एक्जाम में पूछा जाता है अभाज्य संख्या जिसे बोलते हैं प्राइम नम्मर यहां से आपको कुश्चन हमेशा पूछा जाता है अभाज्य संख्या ऐसी संख्या जिनक में केवल या तो खुद का भाग जा रहा हो स्वेम का या केवल एक का भाग जा रहा हो वो सभी संख्याएं आपकी क्या कैलाती हैं अभाज्य संख्याएं कैलाती है मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, ऐसी संख्या जिनमें केवल स्वेम का भाग जा रहा हो, या एक का भाग जा रहा हो, वो संख्या क्या कहलाती है आपकी, अब हाज्य संख्या कहलाती है, जैसे अगर मैं बात करूं, दो, तीन, पांच, साथ, ग्यारा, तेरा, और सत्र अब बोलेंगे स्टुडेंट सार एक क्यों नहीं लिया, दोस्तो एक ना तो प्रायम संख्या है, ना नौन प्रायम संख्या है, एक जो होती है, ना तो हम अभाज्य संख्या की स्रेंडी में लेते हैं, और ना ही भाज्य संख्या की स्रेंडी में लेते हैं, तो एक को छोड पूछने के बाद आपकी दो से क्या होते हैं? अबाज्य संख्या हैं आपके प्रारंब होते हैं तो अगर पूछ लिया जाए कि सबसे छोटी अबाज्य संख्या सबसे छोटी अबाज्य संख्या आपके MP Constable के एक पेपर में मैंने देखा यही question पूछा गया था कि सबसे छोटी अबाज्य संख्या क्या है? तो option आपके इस प्रकार थे 1, 2, 3, 9 तो दोस्तों लगवग students ने चात्र ने 1 को टिक कर दिया लेकिन अब आपको याद रखना है आज के बाद कि सबसे छोटी जो अबाज्य संख्या होती है वो आपकी क्या होती है? 2 9 हो नहीं सकता क्योंकि 9 में किसी ना किसी का डवाइड चला जाएगा मैंने क्या बताया? जिसमें स्वैम का डवाइड जाए और या फिर एक से डवाइड हो वह संख्या आपकी क्या कहलाती है? अबाज्य संख्या कहलाती है और दूसरी चीज दोस्तो एक मात्र सम अभाज्य संख्या भी आपकी क्या है? दो या तो ये दोनों चीज याद रखना कि सबसे चोटी अभाज्य संख्या क्या है? आपकी दो है और एक मात्र सम अबाज्य संख्या भी आपकी क्या है दो है अगर पूछ लिया जाए कि सबसे छोटी बिसम अबाज्य संख्या आपकी क्या है तो सबसे छोटी और प्राइम नमर आपके क्या है तीन है यानि सबसे छोटी विसम अभाजय संख्या आपकी क्या है? तीन है तो दोस्तो कुछ पॉइंट है वो आप लिख लो एक से लेकर 25 तक अगर मैं बात करूँ कितनी अभाजय संख्या होती है तो दोस्तो एक से लेकर 25 तक आपकी टोटल कितनी अबाज संख्या होती है 9 अबाज संख्या होती है 25 से लेकर 50 तक 25 से लेकर 50 तक आपकी टोटल कितनी अबाज संख्या होती है 6 और दोस्तो 50 से लेकर 75 तक आपकी अबाज संख्या होती है सोरी 50 से लेकर 100 तक आपके अबाज़ संख्या होती है दोस्तो 10 तो ये भी आपको याद रखना है ये आपको directly याद रखना है कि 1 से लेकर 25 तक total अबाज़ संख्या कितनी होती है 9 25 से लेकर 50 तक कितनी अबाज़ संख्या होती है 6 और 50 से लेकर 100 तक कितनी अबाद जिसंख्या होती है 10 तो आपको directly पूछ लिए जाता है कि 1 से लेकर 100 तक total अबाद जिसंख्या आपकी कितनी रहेंगी 25 ठेक है दोस्तो, next देखते हैं next है आपका दोस्तो सह अबाद जिसंख्या या co prime number इनी को दोस्तों क्या बोल सकते हैं relatively prime number यानि कि सह अबाद जिसंख्या co prime number या relatively prime number तो ऐसी दो संख्या है जैसे मैंने ये दो संख्या ली हमेशा pair में रहेंगी पहली चीज़ तो ये है क्योंकि इसमें बोला है सह अबाद जिसंख्या है तो ये हमेशा पेर में रहेंगी, आपके पास एक संख्या है A और एक संख्या है आपकी B, तो इन दोनों संख्याओं का यदी हम HCF बात करें, महत्तम समागबटक की बात करें हम, तो हमेशा क्या आएगा 1. लेकिन दोस्तों इसमें ये जरूरी नहीं है कि कभी जबी बच्चे यहां कन्फ्यूज रहते हैं कि A और B सहाबाज्य संख्या हैं, इसका मतलब ये दोनों अभाज्य संख्या होंगी, तभी सहाबाज्य संख्या कहलाएंगी, ऐसा नहीं है, हमारा इसकी डेफिनेशन क्या है दोस्तों, ऐसी दो संख्या हैं, अगर एक युगम में हैं, पेर में हैं, तो उनका HCF हमेशा क्या आना चाहिए, वन, चाये वो समसंख्या हो, समसंख्या का पेर हो, चाये वो विसमसंख्या का पेर हो, कैसा भी पेर हो, जरूरी नहीं है कि वो सभी अभाज्य संख्या ही हो, जैसे मैं अगर एक्जाम्पल लेता हूँ आपका तो एक्जाम्पल में आपका मैंने ले लिया 4 और 13 तो दोस्तो 13 तो एक आपकी क्या है अभाज्य संख्या है 4 आपकी क्या है एक भाज्य संख्या है तो दोस्तो अब ये जरूरी नहीं है मैं यही चीज समझाना चारा हूँ कि यह जरूरी नहीं है कि दोनों संख्याएं अभाज्य संख्याई ही हो concept पकड़ना दोस्तो कि यह जरूरी नहीं है कि दोनों ही संख्याएं अभाज्य संख्याई हो दोनों संख्याएं कुछ भी हो सकती है लेकिन उन दोनों में कोई भी चीज common ना हो कहने का मतलब उनका महतम समाब बढ़तक 1 हो तो दोस्तों 4 और 13 का अगर मैं HCF की बात करता हूँ महतम समाब बढ़तक की बात करता हूँ तो वो कितना है 1 तो ये 4 और 13 आपका क्या कहलेंगे को प्राइम नंबर या सहे अबाज्य संख्या और जैसे एक्जामपल दोस्तों आप ले लेते हैं 12 और 17 और आपके एक्जामपल 6, 13 या 11, 13 दो अबाज्य संख्या हैं सहे अबाज्य संख्या तो आटोमेटिक ही होंगे क्योंकि अबाद्य संख्याओं में तो किसी के डवाइड ही नहीं जाता है किसी से वो विवाजित ही नहीं होती है लेकिन concept यहां रहता है कि एक even number और एक आपका क्या है prime number यह दोनों भी अगर इनके बीच में भी कुछ common नहीं है तो वो भी आपकी क्या कहलाएंगी सहाबाद्य संख्याओं कहलाएंगे next देखते हैं दोस्तो अब आजाता है आपका last topic है इसका समसंख्या, बिसमसंख्या समसंख्या यानि कि even number बिसमसंख्या यानि odd number तो अगर मैं समसंख्या की बात करता हूँ दोस्तो तो ऐसी संख्याएं जिनमें दोका पूरा पूरा भाग चला जाए है वो सभी संख्याएं आपके क्या कहलाती है समसंख्याएं कहलाती है तो जैसे मैं अगर example नहीं 0, 2, 4, 6, 8 कभी जबी दोस्तो इसका confusion रहता है student को कि 0 क्या है 0 ना तो positive संख्याएं ना धनात्मक संख्याएं ना रणात्मक संख्याएं क्योंकि 0 का मतलब होता है कहने का मतलब सब 0 है कुछ नहीं है जैसे अपने जीवन में भी हम बात करते हैं कि इंसान जनम लेता है और अपने जीवन की जो भी उसकी क्रियागदी है अपने कर्मांड के अंसार वो करता रहता है लेकिन अंत में जाके उसे क्या होना पड़ता है 0 तो उसकी लैंख में क्या positivity रही next है दोस्तो संख्या, even number, विसंख्या, और number संख्या या ऐसी संख्या हैं जिनमें दो का पूरा-पूरा भाग चला जाए वे सभी संख्या हैं आपकी क्या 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 लाएंगी संख्या क्या लाएंगी इसके अलावा जिनमें दो का पूरा-पूरा भाग नहीं जाता है वो संख्या हैं आपकी क्या कहलेंगी? बेसमसंख्या कहलेंगी तो दोस्तो अगर संख्या की बात करता हूँ 0-2-4-6-8 लेकिन बहुत स्टुडेंट को यही याद रहता है कि 2-4-6-8 ही आपकी क्या है? संख्या है और कभी जबी यह पूछ लिया जाता है कि सर 0 क्या है? तो दोस्तो 0 ना तो दनातमक संख्या है और ना ही रनातमक संख्या है 0 का मतलब माना जाता है कि बोलेनात के डंबरू से इसका क्या है? प्रोडू्श अटपादन हुआ था एक तरह से और या फिर हमारे जो आर्रे बटते उन्होंने भी zero की खोजगी थी तो दोस्तो zero का basic मतलब ये होता है कि जैसे व्यक्ती का जनम होता है जनम होने के बाद वो अपनी कर्म कांड किरिया के साथ अपने जीवन को व्यतीत करता है और एक दिन ऐसा टायम आता है कि वो मिट जाता है या फिर वापस हो के आ जाता है जीरो जीरो में ही पैदा हुआ था और जीरो में ही चला जाता है तो दोस्तो जीरो ना तो धनात्मक संख्या है और ना ही रनात्मक संख्या है लेकिन जीरो एक समसंख्या है क्यों क्योंकि अगर 0 में अगर मैं 2 का भाग दूंगा दोस्तों तो वो कितने टाइम जाएगा 0 टाइम जाएगा तो इसलिए हम कह सकते हैं कि 0 एक समसंख्या है उसके अलाब अगर बिसमसंख्या की बात करता हूँ दोस्तों तो आपका 1, 3, 5, 9, 7, 11, 13 यानि कि जितनी भी ऐसी संख्या जिनमें 2 का पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा वो सभी संख्या हैं आपकी क्या कहलाएंगी बिसमसंख्या कहलाएंगी नेच्ट देखते हैं दोस्तों आरोही करम अब रोही करम असेंटिंग ओडर और डिसेंटिंग ओडर दोस्तों यहां कुछ छात्रों को बहुत कन्फूजन होता है क्योंकि वो बार बार इस चीज को रट लेते हैं कि आरोही करम क्या होता है अब रोही करम क्या होता है और exam में क्या होता है हमारे उपर exam का pressure रहता है इस बज़े से वहाँ हमें confusion हो जाता है पैदा कि कौन सा ROE करम रहता है और कौन सा अवरोही करम रहता है लेकिन आज के बाद किसी भी time आपको ये confusion नहीं होगा कि कौन ROE करम में है और कौन आवरोहिकरम है तो आरोहिकरम की बात करता हूं दोस्तों तो ऐसी संख्या जिन्हें हम यहनकि ऐसा किरम जिन्हें हम छोटे से छोटे से बड़े की ओर लिखते हैं छोटे से बड़े की ओर लिखते हैं जैसे आपको ओरली दे दिया 35, 32, 46, 47, 12, 15 तो बताओ इन्हे आरोई करम में कैसे लखेंगे तो आरोई करम में मैंने क्या बताया छोटे से पहले आपको क्या पकड़ना है सबसे छोटा यानि आपने क्या लिया 12 उसके फिर बाद बड़ा 15 फिर उससे बड़ा 32 फिर उससे बड़ा 35 उससे बड़ा 46 और उससे बड़ा 47 यानि कि संख्याओं का ऐसा समूँ जिन में पहले सबसे छोटी संख्या और बाद में सबसे बड़ी संख्या वो कहलाता है आपका आरोही करम आरोही करम आपका जेस्टर रिवर्स यानि कि बड़े से छोटे की ओर तो इसी एक्जामपल को ले लेते हैं इसमें सबसे बड़ा है 47 उसके बाद आपका छोटा है 46 फिर आपका छोटा है 35 फिर आपका 32 फिर आपका 15 फिर आपका 12 तो यह करम आपका कहलाएगा आरोही करम लेकिन ये चीज तो सर आप क्या बता रहे हो ये तो सबको ही पता है आरोही करम का मतलब होता है छोटे से बड़े की ओर और आरोही करम का मतलब होता है बड़े से छोटे की ओर हमें तो अपना confusion दूर करना है तो दोस्तों अगर confusion दूर करना है तो आपको क्या याद रखना होगा मैंने क्या सब्द है मेरा आप इनका हिंदी अड़ पे याद रखो आरो ही और इसका हिंदी अड़ पे याद रखो अवरो ही मैं अधर एक बार आपको समझा देता हूँ यह मिटा देता हूँ एक बार अगर आपको इसका confusion दूर करना है तो आप ये वर्ड याद रखो हिंदी वर्ड इसका याद रखो आरो ही और इधर होता है आपका अवरो ही एक बार करके देखना उसके बाद आपका confusion हमेशा के लिए दूर हो जाएगा दोस्तो आरो ही में अच्छर कितने हैं मैंने देखा कि आरो ही में कितने अच्छर हैं तीन अच्छर हैं और मैंने अवरोही की बात करी, तो अवरोही में मेरे कितने अक्षर हैं, चार अक्षर हैं, मैंने देखा दोस्तो आरोही में, मैंने देखा दोस्तो आरोही में तीन अक्षर हैं, और अवरोही में आपके कितने हैं, चार अक्षर हैं, तो दोस्तो अक्षर किस में कम हैं, मुझ से अक्छर के मामले में चोटा है इसका मतलब आरोई का मतलब हो गया चोटे से बड़े की और और आवरोई में आरोई से एकक्छर जादा है यांकि बड़ा अक्छर है इसका मतलब हो गया बड़े से छोटे की ओर तो ऐसे आप याद रखो तो आपका हमेशा confusion दूर रहेगा अगर person में जैसे ही दिया कि इनको ROE करम में लगाईए दोस्तों जब आप माद्दिका, बहुलक और समानतर माद्दे की बात इन में से अगर माद्दिका की बात करेंगे तो आपको बहुती छोटा question दे दिया जाता है और उसमें आपको ROE करम में लगाना होता है लेकिन confusion यही रहता है कि ROE करम क्या है और अवरोही करम क्या है तो क्या ROE में क्या हो रहा है दोस्तों आपको दिख रहा है कि अक्षर छोटे हैं अवरोही से छोटा है तो छोटे से बड़े की ओर अवरोही इससे बड़ा है तो बड़े से छोटे की ओर तो इस प्रकार दोस्तों आप आरोही और अवरोही के कन्फूजन को दूर कर सकते हो तो दोस्तो आज के वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो पलीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और जादा से जादा share करें दोस्तो आज हमने नम्मर सिस्टम के basic concept को समझा था और आगे हम नम्मर सिस्टम में आगे की चीज़ें आपको बहुत अच्छे से बताएंगे जो आपके एक्जाम में हमेशा देखने को मिलेंगी थैंक यू दोस्तों ऐसी और वीडियोज के लिए अभी सब्सक्राइब कीजे MP परिक्षा चैनल को और बेल आइकन दवाना ना भूले और अगर आप किसी भी एक्जाम की तैयारी करें तो अभी डाउनलोड करें परिक्षा आप